प्यारे बच्चों, ऑल इज़ वेल. मैं संगीता ठाकुर फिर हिंदी वसंत भाग दो से हमारा अगला चैप्टर पार्ट बारह कंचा, जो कि एक कहानी है, वो लेकर आ रही हूँ। कंचा कहानी एक ऐसे बच्चे की कहानी है जो हर समय उसका ध्यान कंचों में ही लगा रहता है। क्लास में हो, चाहे रोड से जा रहा हो, कहीं से गुजर रहा हो, पूरा समय उसके दिमाग में कंचों का ही खेल चलता है। कंचे आपको पता होगा, रंग बिरंगे कंचे, जिनका एक समानार्थी शब्द गोटियाँ भी होती हैं, ठीक है। तो गोटी कंचे एक ही शब्द है। तो चलिए हम सबसे पहले इस पाठ के जो लेखक हैं टी पद्मनाभन, उनका जीवन परिचय देखते हैं। इनका जन्म 1 जनवरी 1931 को केरल में हुआ। 170 कहानियाँ लिखने के साथ साथ हिंदी और मलयालम भाषा पर भी इनका प्रभाव रहा। हिंदी मलयालम दोनों भाषाओं में इन्होंने लिखा। पद्म भूषण जैसे सम्मानित पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया। इनकी मृत्यु 25 फरवरी 1970 को हुई। आप चित्र में टी पद्मनाभन जी को देख सकते हैं। चलिए बच्चों, हम इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। जो बच्चा कंचों की दुनिया में खोया रहता है उसका नाम है अप्पू। वो स्कूल जा रहा है, बैग उसके कंधों पर लटका हुआ है। उसका घर से स्कूल थोड़ी दूरी पर है, बीच में कुछ पेड़ और जंगल जैसा स्थान है जहाँ से वो गुजरता है। तो वो स्कूल जाते हुए कंचों के बारे में ही सोच रहा है। उसके मन में अभी जब वो निकला है तो कंचे नहीं है उसकी सोच में। उसकी सोच में सबसे पहले सियार और कौवे की वो कहानी उसके दिमाग में आ रही है कि कैसे सियार ने चतुराई से कौवे के मुंह से रोटी छीन ली थी। आपको भी कौवे और सियार की कहानी पता ही होगी, है ना। तो वो कहानी उसके दिमाग में घूम रही है, वो चलता जा रहा है। चलते चलते एक दुकान आती है बीच में, वो दुकान देखता है और उस दुकान में उसको बड़े से जार में रंग बिरंगे कंचे रखे हुए दिखाई देते हैं। चॉकलेट और बिस्कुट बिस्किट के भी जार रखे हुए हैं, लेकिन वो चॉकलेट बिस्किट पर उसकी नज़र नहीं जाती। सियार और कौवे की कहानी से निकलकर वो उस जार में खो जाता है जिसमें रंग बिरंगे कंचे हैं, बड़े बड़े आंवले जैसे दिख रहे हैं, और वो उस जार को देखकर अपनी वापस कंचे की दुनिया में आ जाता है। फिर अब वो सोचने लगता है, देखते ही देखते उसको ऐसा, वो जार को इतनी ध्यान से देख रहा है कि उसको ऐसा लगने लगता है कि जार बहुत बड़ा हो गया है और वो खुद भी उस जार के अंदर चला गया है। वो कंचों के साथ खेल रहा है उस जार के अंदर जाकर। तो बहुत देर तक दुकान पर खड़ा रहा और उस जार को और अपनी कल्पना में वो जार में खुद भी स्वयं भी चला गया है और खूब कंचों के साथ खेल रहा है, ऐसा वो कल्पना करता है। वो कंचे लेना चाहता है, लेकिन उसकी नज़र सॉरी, उसकी उसको स्कूल की घंटी की आवाज़ सुनाई देती है। जो बेल बजती है स्कूल की, वो उसको सुनाई देती है, क्योंकि वो आधे रास्ते से ज़्यादा स्कूल की तरफ पहुँच चुका था। तो जैसे ही बेल बजी, इसके कानों में आवाज़ आई और वो जैसे ही बेल सुनी तो स्कूल की तरफ दौड़ पड़ा। अब स्कूल में थोड़ी देर से पहुँचा क्योंकि कंचे की दुकान पर रुक गया था। स्कूल में मास्टर जी ने पढ़ाना शुरू कर दिया था। अब ये स्कूल में पहुँचा और इसकी कक्षा के जो मित्र थे, जैसे रामन, मल्लिका, अप्पू, ये सब आगे बैठे हुए थे। ये लेट पहुँचा। इसका एक मित्र जॉर्ज भी था, वो कक्षा में आज दिखाई नहीं दे रहा था। ये जॉर्ज के बारे में सोचने लगा कि जॉर्ज मेरे साथ कंचे ऐसे खेलता है, वो कितना अच्छा खिलाड़ी है कंचों का, इस तरह से। कक्षा में ये बैठ गया और अपनी कंचों की दुनिया में खो गया। मास्टर जी जो थे, जो टीचर थे, वो रेलगाड़ी का कोई पाठ पढ़ा रहे थे। मास्टर जी बार बार जो उनके हाथ में बेत थी उसको मेज पर ऐसे पटक पटक कर, मार मार कर बच्चों का ध्यान अपनी ओर रख रहे थे और पूछ रहे थे, किंतु अप्पू तो अपनी ही दुनिया में खोया हुआ था। फिर तो केवल वो कंचों का जार जो उसने वहाँ पर देखा था वही दिखाई दे रहा था। आप देख सकते हैं कि कैसे अप्पू कंचों की दुनिया में खोया हुआ है, चित्र देखिए ऊपर। फिर अब वो सोच रहा था कि जॉर्ज के आने पर वो उसके साथ मिलेगा और खेलेगा, है ना। इतने में उसको चौक का टुकड़ा आकर लगा। चौक का टुकड़ा आकर कैसे लगा? शिक्षक ने पढ़ाते समय देखा कि अप्पू का ध्यान कहीं और है, तो उन्होंने चाक का टुकड़ा फेंक कर अप्पू को मारा। तो वो जैसे ही चाक का टुकड़ा लगा तो हड़बड़ा कर एकदम से खड़ा हो गया। मास्टर जी उसको डांटने लगे। उसका चेहरा देखकर वो समझ गए थे कि अप्पू का ध्यान कहीं और ही था। उन्होंने अप्पू को अपने पढ़ाए गए पाठ के बारे में कुछ क्वेश्चन किए, रेलगाड़ी के बारे में। तो अप्पू उनसे डरकर कांपते हुए अप्पू के मुंह से निकल गया। वो बार बार पूछने लगे बेत को ठोक ठोक कर, तो उसने डर के मारे उसके मुंह से निकला कंचा। अब जैसे ही कंचा निकला तो सारे बच्चे कक्षा के चकित हो गए कि पढ़ा तो रेलगाड़ी के बारे में रहे और ये कंचे के बारे में बोल रहा है, तो सब हंसने लगे। मास्टर जी को बहुत गुस्सा आया। अप्पू को उन्होंने सजा दे दी कि बेंच पर खड़े हो जाओ कान पकड़कर। वो खड़ा हो गया।
फिर उसके बाद बच्चे हंस रहे थे तो टीचर ने उसको कक्षा के बाहर खड़ा कर दिया। अब बच्चे उसको कक्षा में से देख देख कर हंस रहे हैं और ये कक्षा के दरवाजे से अंदर झाँक झाँक के देख रहा है। अब बाहर खड़े होने के बाद भी अप्पू देखिए कंचों के ही बारे में सोच रहा था कि जार जाएगा, हम दुकानदार के पास जाएँगे, फिर हम कंचे खरीदेंगे, है ना। अब वो सोच रहा था कि पीरियड खत्म हो और मास्टर जी चले जाएँ। फिर अब वो उसके मन में ये आने लगा कि कंचे कैसे लूँ वो वाले। मास्टर जी ने इतने में प्यून आया और उसने कहा कि उन बच्चों को भेजिए जो फीस भरना चाहते हैं। तो मास्टर जी ने बच्चों से कहा कि वो बच्चे चले जाएँ लाइन बनाकर जो फीस भरना चाहते हैं अकाउंट ऑफिस में। तो बच्चे लाइन बनाकर चल दिए। अप्पू को भी फीस भरने के पैसे मम्मी ने दिए थे तो अप्पू भी चला गया। अब वो सब बच्चों की लाइन जो लगी थी उसमें सबसे पीछे जाकर अप्पू खड़ा हो गया। अब सब बच्चे फीस दे चुके थे। अप्पू वहाँ से वापस आ गया। उसके मन में तो कंचे ही घूम रहे थे, लाल लकीरों वाले, काली लकीरों वाले, सफ़ेद गोल कंचे, बड़े बड़े रंग बिरंगे। फिर घंटी बजी, सब बच्चे कक्षा में आ गए और कक्षा से सब बच्चे चले गए घर को। अप्पू भी घर की ओर निकला। अब मोड़ तक पहुँचा तो फिर उसको वही दुकान दिखाई दी लौटते समय, तो वो शीशे के जार में से फिर कंचे कंचे देखने लगा। उसने अपनी फीस में से एक रुपया पचास पैसे निकाले और कंचा खरीद लिया। उसने फीस नहीं भरी, वो पैसे से कंचे खरीद लिए। अब जो कि गलत बात है बेटा, ऐसा नहीं करना चाहिए। चलिए हम आगे कहानी में देखते हैं क्या होता है। दुकान वाला पहले तो उस समय एक रुपये पचास पैसे बहुत ज़्यादा होते थे और बच्चे के द्वारा इतने पैसे खर्च करना, दो रुपये शायद उस समय फीस थी स्कूल की, तो वो घबरा गया दुकान वाला। लेकिन फिर उसने सोचा कि हो सकता है ये सभी बच्चों के लिए खरीद रहा हो, ये सोचकर उसने उसको कंचे दे दिए। कंचे खरीद कर अप्पू बहुत खुश हुआ और घर की तरफ चल दिया। सोच रहा था कि शायद पूरा जार उसे मिल जाता। रास्ते में उसने कंचों की पोटली खोली और उनको देखने लगा तो सारे कंचे बिखर कर सड़क पर फैल गए। अब वो उन कंचों को चुनने लगा। किताबें निकाल कर बाहर निकाली और कंचों को कहाँ डालने लगा, बस्ते में। किताबें सब बाहर रख दी और कंचे भरने लगा, बहुत सारे कंचे थे। यह देख रास्ते में जो एक गाड़ी आई उसका ड्राइवर भी उसको देखकर हंसने लगा क्योंकि वो कंचे चुन रहा था, तो वो भी साइड से निकल गया। अब उसने किताबें हाथ में ली और कंचों कंचे बैग में डाल के कं, बैग अपने कंधे पर टांग कर घर आ गया।
वहाँ जब पहुँचा घर तो बरामदे में स्लेट कॉपी सब हाथ में जो सामान था वो उसने फेंका और माँ के गले लग गया। उसके बस्ते में इतने सारे कंचे देखकर माँ को हैरानी हुई क्योंकि वो आवाज़ कर रहे थे। अप्पू ने बताया, माँ ने पूछा कि तुम ये कंचे इतने सारे कहाँ से लाए? तो उसने कह दिया बड़ी ही मासूमियत से कि मैंने फ़ीस के जो पैसे आपने दिए थे उससे मैंने कंचे खरीद लिए। तो माँ को पहले तो आश्चर्य हुआ, दुख भी हुआ कि गलत है, लेकिन चूँकि अप्पू की एक छोटी बहन थी जो कि किसी कारणवश मृत्यु को प्राप्त हो गई थी, तो अब माँ के लिए तो सब कुछ अप्पू ही था। तो अपने बच्चे की खुशी में खुश हो गई, उसको खुश देखकर उसको समझाया कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुम कंचे के लिए मुझसे पैसे ले लेते, है ना। तो वो अपनी बेटी की मृत्यु का दुख भूल नहीं पा रही थी, लेकिन चूँकि अब अप्पू उसके पास था तो वो अप्पू की खुशी में ही खुश हो गई। अप्पू ने बस्ते से जब खुश होकर कंचे माँ को दिखाए तो माँ खुश हुई। सुंदर सुंदर कंचे देखकर वो भूल गई कि इसने फीस के पैसे से, क्योंकि वो अपने बच्चे की खुशी भी चाहती थी, लेकिन साथ ही उन माँ ने बच्चे को, अप्पू को ये भी समझाया कि दोबारा ऐसा नहीं करना, और वो समझ भी गया। बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी कल्पना में नहीं जीना चाहिए, है ना। माता पिता द्वारा दिए गए पैसों का जो भी हमें दिया गया है पैसा, उसको सही जगह पर उपयोग करना चाहिए और अपने ध्यान में किसी एक ही चीज़ को ना लाकर हमारी पढ़ाई पर भी ध्यान देना चाहिए। ठीक, तो हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है। इस कहानी के हम शब्दार्थ देखें। समाधान मतलब हल, ताकत ताकना मतलब देखना, निषेध मतलब मना करना, सबक मतलब पाठ, नौ दो ग्यारह होना मतलब भाग जाना, मात खाना मतलब हारना और खामोश मतलब चुपचाप। तो बच्चों, आपको यह पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो देखकर आप और अच्छी तरह से इसे समझ जाएंगे। धन्यवाद।